नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अगले वीडियो में। मेरा नाम है संजय नेगी, आप देख रहे हो मेरा YouTube channel explore with Sanjay. यह video Srinagar to Rishikesh Dehradun video series का दूसरा वीडियो है। उम्मीद है आपको पहला वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने पहला वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आई बटन पे भी, तो आप वहां से जाके वीडियो देख सकते हो। अभी मैं देवप्रयाग में हूँ। हल्की हल्की बारिश हुई थी अभी देवप्रयाग तक। उम्मीद है आगे भी मौसम बढ़िया और सुहाना रहेगा। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम है, जहां से गंगा नदी का उद्गम होता है। देवप्रयाग से पौड़ी और सतपुली जाने के लिए भी एक मार्ग है जो यहाँ से नीचे कट जाता है, तो श्रीनगर से होके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप अगर देवप्रयाग से ही पौड़ी या सतपुली जाना चाहते हो तो आप इस मार्ग से जा सकते हैं। हल्की हल्की बूंदाबांदी अभी हो रही है। हल्की बूंदाबांदी में तो दिक्कत नहीं होती है। अगर तेज़ बारिश होगी तो शायद थोड़ा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि पहाड़ी से मलबा आने के चांसेस बढ़ जाते हैं फिर बारिश में। यहाँ पे एक एक्सीडेंट हो रखा है। जो अब मैं आप लोगों से बात करता हूँ कि ओवर स्पीडिंग, रोड अच्छी होने का मतलब ये नहीं होता है कि आप गाड़ी को तेज़ दौड़ाओ, उसके नुकसान ऐसे ही होते हैं। मोस्टली एक्सीडेंट वगैरह ओवर स्पीडिंग के चक्कर में ही होते हैं। हल्की बारिश का मौसम और रोड एकदम खाली, और क्या चाहिए ड्राइव करने के लिए। बहुत ही प्यारा मौसम हो रखा है और उतना ही आनंद मुझे ड्राइव करने में आ रहा है अभी।
रोड की कंडीशन अभी तक काफ़ी हद तक अच्छी है और लैंडस्लाइडिंग अभी इस एरिया में इतना नहीं है। अभी अगर श्रीनगर से और यहाँ तक कंपेयर करें हम तो इतना ज़्यादा लैंडस्लाइड नहीं है। मेरे लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हो शिव जी की विशाल प्रतिमा। तीन धारा से पहले ये वाले पोर्शन पे ऊपर से शायद मलबा आ रखा है और एक अभी काम चल ही रहा है यहाँ पे। पहाड़ों पे कोशिश कीजिए कि जब आपको सही जगह मिले तभी आप किसी भी गाड़ी को ओवरटेक करें। रिस्क जितना हो सके कम लें, हाँ वही बेटर रहता है अपने लिए। अब हम लोग पहुंच चुके हैं तीन धारा। तो तीन धारा में आपको खाने की अच्छी व्यवस्था मिल जाती है। यहाँ पे बाकी जगह की तरह लूटा नहीं जाता है। अगर आप कंपेयर करें दिल्ली से हरिद्वार आने के लिए तो जो लोगों ने सफ़र किया होगा उनको पता है, अगर बीच में कहीं गाड़ी रुकती है तो कैसे वहाँ पे लूट मचा रखी होती है उन्होंने। तो यहाँ पे आपको जेन्युइन प्राइस में खाना मिल जाएगा, 60 रुपये से 100 रुपये तक की थाली और बढ़िया स्वादिष्ट खाना।
तो जो भी ऋषिकेश से पहाड़ की ओर आता है, श्रीनगर या श्रीनगर से ऊपर तक जाता है, तो यहाँ पे होल्ड करता है और अपना नाश्ता या लंच जो भी टाइम उस टाइम हो रहा होता है वो यहाँ पे करके जाते हैं लोग। तीन धारा के बाद से मौसम काफ़ी साफ़ हो गया है, अब बारिश नहीं हो रही है। अब हम लोग पहुंच चुके हैं सकड़ी धार में। तो देवप्रयाग से सकड़ी धार तक लगभग पूरी चढ़ाई है और सकड़ी धार से Kodiyala तक पूरी उतराई है। तो अगर जो टू व्हीलर वाले होते हैं तो उनको एक साइड का न्यूट्रल पड़ जाता है, वो अपना पेट्रोल बचा सकते हैं। इस वाले पोर्शन में अभी रोड चौड़ा नहीं हुआ है प्रॉपरली, उस पर भी काम चल रहा है अभी।
यहाँ आप रोड की कंडीशन देख सकते हो, काफ़ी अच्छा रोड अब बन चुका है। पहाड़ी से मलबा यहाँ पे नहीं आया है ज़्यादा, थोड़ा बहुत आया है तो वो चलेगा, बट रोड काफ़ी अच्छी हो चुकी है ड्राइव के लिए। अब इस साइड धूप खिली हुई है, यहाँ पे बारिश का नामो निशान नहीं है। तो देवप्रयाग वाले रीजन में ही बारिश हुई थी, बाकी जगह बारिश नहीं हुई है। अब हम tota ghati वाले रीजन में पहुंच चुके हैं। आप सामने tota ghati का मेन स्पॉट देख सकते हो। रोड यहाँ पे काफ़ी चौड़ा कर दिया गया है अब, और पेंटिंग का काम बाकी है। ऐसे स्पॉट पे आप अगर सामने से गाड़ी आ रही है तो अपना वेट कीजिए, जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि जाम लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपने अगर मेरा पिछला वीडियो देखा होगा tota ghati वाला, तो उससे आप इस वीडियो को कंपेयर कर सकते हो कि कितना काम हुआ है।
Tota Ghati रीजन वाला वीडियो मैं पूरा दिखाऊंगा, इसमें कोई भी कट नहीं करूंगा वीडियो में। तो आप लोग अवेयर हो पाओ tota ghati के बारे में कि कितना काम हुआ है और कितना रहता है। चट्टानें आप देख सकते हो कैसे जो भी यहाँ पे कारीगर होंगे वो काम कर रहे होंगे। इतनी भयंकर चट्टानों को काटना, और इसकी कितना होगा। सामने अभी भी काम चल रहा है। तो अभी कुछ टाइम पहले मई के महीने में जो tota ghati ब्लॉक हुई थी, तो वो ये वाला पोर्शन था, यहाँ पे ब्लॉक हुआ था tota ghati का। यही वाला पोर्शन रहता है इस सीजन में, जहाँ पे अभी बचा हुआ है काम। चौड़ा तो उन्होंने काफ़ी कर दिया है, I think थोड़ा बहुत और चौड़ा करके फिर इसमें पेंटिंग कर देंगे।
आप लोग देख रहे हो अभी कि कितना काम बाकी है। मुझे लगता है ये साल पूरा लग जाएगा इस वाले पोर्शन को कंप्लीट करने में।
हालांकि tota ghati वाला ही पोर्शन रहता है जहां पे अभी काम होना बाकी है या जहां पे अभी काफ़ी काम होना है, पर पोर्शन एक है, पर चुनौतियां भी बहुत ज़्यादा हैं उस वाले पोर्शन पे, तो जिसमें टाइम काफ़ी लग जाएगा शायद, जो मुझे लगता है। बाकी मैं कह नहीं सकता कि कितना एग्जैक्ट टाइम लगेगा, पर मुझे लगता है कि शायद अभी 6 महीने तो लग ही जाएंगे कंप्लीट होने में। ऋषिकेश टू श्रीनगर तक जो अच्छा रोड बनना है उसमें लगभग 6 महीने लग जाएंगे। पहाड़ियाँ काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। मुझे काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि बद्रीनाथ वाला एक वीडियो बनाओ जो श्रीनगर से बद्रीनाथ तक का होगा। मैं बताना चाहता हूँ अभी uttarakhand में लॉकडाउन है तो हम लोग जा नहीं सकते हैं, हम लोग या कोई भी नहीं जा सकता है। सिर्फ जो आवश्यक सेवाएं हैं वो ही जा रही हैं। और मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई अभी प्लान कर रहा है तो अपना प्लान पोस्टपोन कर ले, क्योंकि अभी कुछ क्लियर नहीं है कि कब यात्रा खुलेगी। अभी यात्रा कम्प्लीटली बंद है। तो जैसे ही uttarakhand में लॉकडाउन खुलेगा मैं डेफिनेटली एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा रूट का। बद्रीनाथ टेम्पल तक तो नहीं बन पाएगा, पर जितना पॉसिबल हो पाएगा, जहां तक जाने दिया जाएगा मुझे, मैं वहां तक का एक वीडियो ज़रूर शूट करूंगा और रोड की कंडीशन ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अभी मैं पहुंच गया हूं Kodiyala में। इस वीडियो को फ़िलहाल यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।